कॉलर में बीजेपी जलाद दक्ष अभाय चोधरी ने प्रेस वारता की जिसमें उन्होंने कॉंगर्स पार्टी पर चमकर निशाना साधा उन्होंने का कि कॉंगर्स ने 63 साल यानि 2003 से पहले मद्ध प्रदेश को खुब लूटा है कॉंगर्स ने प्रदेश में जो कुछ भी कभी उसका रिपोर्ट कार्ड नहीं दिया लेकिन हम अपने शौहसन काल का रिपोर्ट कार्ड चनता के सामने लिकर आए हैं प्रदान मंतिर ने ये परंपरा शुरूर किये कि जो काम किये गए प्रदेश को बताएं जाएं और उसके आधार पर ही वोट मांगे जाएं हमने पिछल पांच सालों में जो भी सक्षा स्वास्त और चन सुबिदाओं को देखतों इविकास कार किये हैं उसे रिपोर्ट कार्ड में पेश किया गया है हमारी हमने जैसा कहा जो कांगरेश ने 2003 के पहले जिस तरह से देश को लूटा प्रदेश को लूटा एक तो हमने जैकाय कांगरेश ते है कि उन्होंने करीब 53 साल राज किया उनको अपना रिपोर्ट कार लेगे पबलिक के बीच में आना चाहिए उन्होंने क्या किया ये बताना चाहिए हमारे हमारे आदरनी मौदी जी ने ये परंपरा सुरू करी है कि जो भी सरकार हमारी परदेश में हैं वो अपना अपना रिपोर्ट कार पांस साल बाद जन्ता के सामने पेश करेंगे और जन्ता के बीच में जो रोना काम किया है उसके आदार पर बोट मांगेंगे तो हमने आज रिपोर्ट कार हमारी सरकार ने पेज़ किया है हमने इन पांस सालों में क्या क्या किया